Hello students, welcome to my channel इस वीडियो में आप लोगों को B.S.E. Physics का जो आपका Quantum Mechanics का पेपर है उसका एक चैप्टर है आपका Shodinger Wave Mechanics इसमें आप Shodinger Equation के बारे में पढ़ते हैं इसके अलावा Shodinger Wave से ही रिलेटेड आपके काफी सारे topics हैं इस चैप्टर में जिसका स्लेपस आपको यहां पर दिख रहा होगा इस क्रीन पर तो आज आपको इस चैप्टर के Hindi Medium के नोट्स मिलने वाले हैं इस वीडियो में और जैसे कि इसका स्लेपस काफी बड़ा है आप यहां पर देख सकते हैं इसलिए इसका जो notes है वो भी थोड़े lengthy होंगे, सारे topics cover किये हुए होंगे उसमें, इसलिए notes की PDF थोड़ी बड़ी हो जाएगी, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, तो यहां से आपके hand return notes start होते हैं, शोडिंगर wave mechanics के, इसमें आपका first topic है, शोडिंगर equation, its need and justification, यह देखिए पूरे जो भी इसकी sub topics हैं, जो इसकी theory है, जितनी पी चीज़े हैं इस chapter के अंदर, वो सारी इसमें आपको मिल जाएंगी यहां पर, आप एक एक page का यहां से देख सकते हैं, मैं आपको इस तरीके से इ वीडियो में, ताकि आपको पूरा एक page दिख चाहें, और आप यहां से एक बार वीडियो को पूरा देख कर, देख लें कि इन notes में आपको सारे topics मिल रहे हैं या नहीं, किस तरीके से notes बनाए हुए हैं, आपको कौन-कौन से topics इसमें मिलते हैं, तो यहां से आपका इनेक्स topic है, त्री-डाइमेंशन शोडिंगर एक्वेशन, यह जो notes हैं, यह according to BSC syllabus बने हुए हैं, इसलिए सभी हैं, जिनके physics के paper में quantum mechanics का जो paper है, उसके अंदर, शोडिंगर wave mechanics वाला chapter यदि आता है, तो वो इन notes को पढ़ सकती हैं, अब यदि देखिए, जैसा कि मैंने आपको बता होगा, तो यदि आपको direct PDF चाहिए, तो PDF का link description box में given है, यदि आपको free में notes चाहिए, तो आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, और आप यहां से एक एक page को लिख सकते हैं, अपने खुद के notes बना सकते हैं, और आप चाहें तो इसका screenshot भी ले सकते हैं, यह सारी चाहें आप पर depend करती हैं कि आप किस तरीके से अपने notes लेना चाहते हैं, बाकि मेरा काम है आपको best से best notes प्रोवाइड करवाना आपकी BSC study के लिए, ताकि आप अपने BSC में अच्छे marks ले पाएं, यह जो notes हैं, यह इस तरीके से बनाए हुए हैं, ताकि इनमें सारे topics तो cover हो ही जा बनता है, तो वो numerical भी notes में मैंने डाला हुआ है, किसी भी topic से अधी कोई numerical बनता है तो, बाकि जो भी इसके derivations हैं, एक एक line बिल्कुल derivation के solve करके लिखी हुई है, ताकि आपको कहीं भी किसी भी line में कोई भी दिक्कत ना आए, बस आपको इन notes पढ़ने की जरुरत है, इन notes क बाद आपको बिल्कुल भी book पढ़ने की जरुरत नहीं पढ़ेगी, book में काफी सारी चीज़े extra दी हुई होती है, अब यदि ये notes में ही इतना बड़ा chapter है, तो book में तो और भी जादा lengthy पढ़ जाएगा, तो हम book से सारी चीज़े नहीं पढ़ सकते, इसलिए हमें BSC में proper notes क होना बहुत ही जरूरी है, जो कि आपको मैं provide करवा रही हूँ मेरे चैनल पर, तो यदि आप चैनल पर नए है, तो चैनल को subscribe कर लें और playlist जरूर चेक करें, वहाँ पर आपको जो इतने भी बागी के chapters हैं, उन सभी के notes मिल जाएंगे, सभी subject में Hindi medium और English medium, इसके English medium के notes मैं आपक्स्ट वीडियो में, अब यदि ये notes आपके लिए helpful हैं, तो आपको भी एक छोटा सा काम करना है, प्लीज वीडियो को like जरूर करें, क्योंकि आप like करोगे वीडियो को, तो मुझे पता चलेगा कि हाँ कितने students तक ये notes help कर रहे हैं, बागी इने जादर से अदर BSC students को share करना, जिनके लिए भी ये chapter जरूरी है, यदि कोई आपके friend है, तो जो भी BSC कर रहे हैं, तो उन तक ये notes share करिएगा, यदि आपकी classmates को भी notes की जरूरत है, तो उन तक भी ये जरूर पहुचाईएगा, ताकि जादा स्यादा BSC students इन notes को पढ़कर अपने BSC में अच्छे percentage ला सके, उनको help हो सके, ये channel में आपको BSC का पूरा study material provide करवाने के लिए बनाया हुआ है, जितने भी आपके BSC से related doubts आते हैं, उन सभी के उपर videos पनी हुई है, तो आप playlist चेक करके उन videos को देखे, description box में भी मैंने videos के link दिये हुए है, वो video आपको आपके BSC के study में काफी help करेंग पासिंग के लिए आपको कितना पढ़ना पड़ेगा, इन सभी चीजों पर videos available हैं, तो आप playlist जरूर चेक करें, description box भी जरूर चेक करें, बाकी आपको इनोट्स कैसे लगे, क्या इनोट्स आपके लिए helpful हैं, तो ये भी आप मुझे comment section में जरूर बताइएगा, अब आप यह से देख रहे होंगे कि इसमें numerical चल रहे हैं, ये numerical आपके जो जो topics से numerical बनते जाएँगे, उन topic की explanation के बाद numerical ढाल दिये हैं, ताकि आपको ये confusion ना हो कि इस trpx गया तो जिस भी topic का numerical होगा उस topic की explanation के बाद आपको numerical मिल जाएगा जिसमें भी आपका numerical बनता होगा BSC exam के अंदर अब यहाँ पर आपका next topic है fundamental postulates of quantum mechanics I hope आपको यह video clear दिख रही होगी अधि video clear ना देखे तो इसका resolution high जरूर कर ले ताकि आपको एक एक page यहां से अच्छे से दिखे और आप अच्छे से यहां से screenshot ले पाएं आपको इन notes का screenshot लेने के लिए video को pause करने की ज़रत नहीं है आप चलती वीडियो में ही अपने direct screenshot ले सकते हैं यहां से चाहे तो video को pause करके अपनी notebook में एक एक नोट्स बनाने हो तो ये नोट्स सभी उनिवर्सिटी के स्टुडेंट्स के लिए हैल्फुल है इसमें आपके B.S.C. से जुड़े हुई ही टॉपिक्स डाले हैं चोकि एकसर एकसाम में आ जाते हैं यानि आपको इसमें B.S.C. का स्लेबस मिलेगा पूरा एकदम बेस्ट नोट्स हैं इससे अच्छे नोट्स आपको कहीं पर भी नहीं मिल सकते कहीं पर भी नहीं एकदम परफेक्ट नोट्स हैं चाहे तो आप इस नोट्स को अपने टीचर्स को दिखा सकते हैं एकदम बेस्ट नोट्स हैं ये B.S.C. के लिए अब यहां से इसमें द इनमें derivations आएंगे तो derivation जितने भी है ना physics के अंदर सारे copy में खुद से solve जरूर करना क्योंकि derivation जब तक आप खुद से solve नहीं करोगे आपको याद नहीं होने वाला वो derivation आपके वल notes से पढ़कर नहीं रह सकते उसको आपको याद करना ही पढ़ेगा नाओ इसमें दिखिए next topic है construction of one dimensional way package ये भी एक important topic है इन notes को पढ़ने के साथ साथ previous year की questions जरूर कर लेना क्योंकि यदि आपने notes प्लस previous year की questions कर लेना एक भी question आपका बाहर नहीं जाएगा सारे question आपको मिल जाएंगे यदि आपने notes और previous year की questions अच्छे से करे तो derivation है पूरे सारे अच्छे से solve करना theory में आपको कहीं भी कोई दिकत नहीं आने वाली writing भी ठीक है आपको सारे words समझ में आ जाएंगे अब रही बात इन notes के topics को समझने की तो मैंने आपके लिए एक video बनाई हुई है जिसमें मैंने BSC के physics के best channels बताए हुए है चहां से आप BSC physics की पढ़ाई कर सकते हैं तो BSC physics की पढ़ाई करने के लिए आप उन channels को देख सकते हैं उस video का link मेंने description box में डाल दिया है और यदि आप उन channels के लावा किसी और channel से भी पढ़ना चाहें तो भी आप पढ़ सकते हैं आप YouTube पर बस जो topic आपको पढ़ना हो उस topic को सर्च करिए एक एक topic आप सर्च करते जाईए और जिस teacher का अच्छा लगे उस teacher का आप वो topic समझने के लिए तरीका अपना सकते हैं इससे आपके एक एक topic भी clear हो जाएगा और आपको सारे topic YouTube पर मिल भी जाएंगे तो यहीं पर आपके notes complete होते हैं Thank you for watching this video